नमस्कार, मैं हूँ राजेश और आप देख रहे हैं आर आर ब्लॉग। इस वीडियो में आज हम आपको दिखाएँगे कि जीरा का फसल तैयार हो गया है और कटाई कैसे किया जा रहा है। तो आपको इस वीडियो में तमाम जानकारी दी जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जीरा का फसल पक गया है और यहाँ पे कटाई चालू हो गया है। तो चलिए मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ कि जीरा का फसल कैसे काटते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये मज़दूरों के द्वारा कटाई चालू है, कटाई कर रहे हैं और काट काट के बोरी में रख रहे हैं ताकि काटने के बाद इसका दाना झड़ नहीं जाए। इसके कारण ये बोरी का यहाँ पे उपयोग कर रहे हैं कि बोरा को ऊपर रख देते हैं काट काट के। तो जीरा का फसल को तैयार होने में पचासी दिन का टाइम लगता है। तो इसमें बहुत सारा प्रोसेस होता है, जैसे कि पहले कल्टीवेशन करते हैं, फिर उसके बाद इसमें सिंचाई करते हैं, पानी पटाते हैं, फिर उसके बाद ज़ीरा बोते हैं, बोने के बाद फिर ज़ीरा उगता है, उसके पैंतालीस दिन बाद फिर पानी डालते हैं। तो कई कई बार पानी डालना होता है ज़ीरा में। और मौसम पे भी ये निर्भर रहता है कि मौसम के अकॉर्डिंग जीरा का फसल होता है। अगर मौसम ख़राब हो गया तो फिर पूरा का पूरा फसल ही ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे पूरा पचासी दिन पूरा होने के बाद यहाँ पे फसल पूरा पक गया है और इसका कटाई चालू है। तो देखिए ये पूरा एरिया में फसल ही फसल था जीरा का। तो जैसे कि यहाँ पे काट के एक जगह जमा कर दिया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने आज से पंद्रह बीस रोज़ पहले वीडियो बनाया था। तो ये वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ कि पकने से पहले ज़ीरा कितना घना था और पकने के बाद कैसे हो जाता है। तो तमाम जानकारी आपको यहाँ पे दिया जाएगा। तो जैसे कि देख रहे होंगे कि ये जो ये साठ दिन का जीरा हो गया है और इसमें देखिए कि दाना आ रहा है, फूल के बाद दाना आ गया है। तो ये जो जीरा का फसल है काफ़ी बेहतरीन उगा है और इसका हाइट जो है फसल का हाइट काफ़ी ज़्यादा नहीं होता है, लगभग आठ से बारह इंच का इसका हाइट रहता है। एक पौधा में लगभग ढाई सौ से तीन सौ ग्राम जीरा निकल सकता आसानी से अगर पौधा बढ़िया हो तो। जैसे कि यहाँ पे देख रहे होंगे बराबर इसमें जीरा आया है। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें।
काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे देख रहे होंगे फसल लगा हुआ है। किसान ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी किया है और हर पौधा में अच्छा फसल आया है। देख रहे होंगे पूरा दाना से भरा है। जितना इसमें आना चाहिए दाना उतना बराबर आया है। इसका मेन रीज़न है कि यहाँ का मौसम जो था वो काफ़ी बेहतरीन मौसम था जिसके कारण जीरा ख़राब नहीं हुआ। आ, कहा जाता है कि अगर आसमान में बादल छा जाता तो फिर जीरा ख़राब होना चालू हो जाता है। इसमें कई प्रकार की बीमारियाँ भी होती है। तो अभी तो थोड़ी दिन पहले ऐसा हुआ था कि मौसम ख़राब हो गया था जिसके कारण यहाँ पे बहुत ऐसा खेत था जिसमें जीरा का फसल लगा हुआ था वो कई जगह नुकसान भी हो गया है। लेकिन यहाँ पे प्रॉपर इसका जो भी रोग इसमें आया था रोग का प्रॉपर उपचार किया गया था जिसके कारण जीरा बचा हुआ है।